हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अभिजीत और आप देख रहे हैं tech guide. दोस्तों इस वीडियो को मैंने केवल आपके रिक्वेस्ट में बनाया है क्योंकि लास्ट दो वीडियो में मैंने आपको बताया था एयरटेल फाइबर के बारे में और जियो के फाइबर के बारे में, जिसमें टेन एमबीपीएस का प्लान मिलता है, हमने इंस्टॉल करके भी आपको दिखाया था। बट आज का ये वीडियो एकदम डेडिकेटेड होने वाला है। हम बात करेंगे जियो के बारे में, जहां पर ब्रॉडबैंड प्लान आपको मिलता है टेन एमबीपीएस का one ninety eight rupees per month के हिसाब से, और ये है एयरटेल का, जहां पर स्टैंड बाय प्लान के नाम से इसको लाया गया है। One ninety nine rupees per month में आपको मिलता है, टेन एमबीपीएस का स्पीड यहां पर भी मिल जाता है। तो दोनों में से कौन सा ज्यादा वर्थ it रहेगा, हर एक प्लान में कितना जीएसटी लगता है, कितना इंस्टॉलेशन चार्ज लगता है, हर एक चीज को हमने कंबाइन करके रखा है। आपको एक छोटा छोटा जानकारी भी हम आपको देने वाले हैं। वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा देखना ताकि आपका ना पैसा सही जगह इन्वेस्ट हो, और इन दोनों में से कौन सा आपको लगवाना चाहिए वो भी हम आपको बताएंगे। इनफैक्ट काफी लोग मुझसे पूछ रहे थे कि भाई टीवी देखना है हमें तो कौन कौन से लाइव चैनल चलेंगे, उसके बारे में भी जानकारी इसी वीडियो में आपको मिल जाएगी। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, शुरू से अंत तक पूरा देखना। अच्छा लगेगा लाइक करना, दस हज़ार लाइक टारगेट है भाई, जितना जल्दी हो सके पार करा देना। तो यहां पर से आप देख सकते हैं, एक तरफ हमने जियो को रखा है, एक तरफ हमने एयरटेल को रखा है। जियो में आपको एक प्लान मिलता है टेन एमबीपीएस का, जो कि है Jio fibre backup plan. And Airtel के केस में दो प्लान्स लॉन्च किए गए थे, स्टैंड बाय प्लान और लाइट प्लान। लाइट प्लान जो हमने लगवाया था उसके बारे में भी हम आपको बता देंगे। वैसे यहाँ पर से दो अलग अलग चीज होता है, एक होता है केवल इंटरनेट चलाना और एक होता है इंटरनेट के साथ साथ लाइव टीवी ओटीटीज का भी आनंद उठाना। तो आप देख सकते हैं जो जियो के केस में है उसमें दो डिफरेंट प्लान्स मिलते हैं। पहला जो आपको इंटरनेट ओनली प्लान है उसमें केवल एक ही प्लान लाया गया है, जो कि one ninety eight rupees per month देकर के आपको मिल जाता है। एंड यहाँ पर अगर आपको इंटरनेट के साथ साथ सेटअप बॉक्स भी चाहिए तो दो अलग अलग प्लान्स लाए गए थे, जो कि टू नाइनटी एट का है और थ्री नाइनटी एट का है। पर मंथ के हिसाब से सब कुछ मैं आपको बता रहा हूं। तो टोटल आपने जियो में तीन अलग अलग प्लान्स देखा, इनके बारे में भी ना और ज़्यादा विस्तार से हम आपको बताएंगे, थोड़ा सा वेट कर लो। और अगर हम एयरटेल की बात करते हैं तो स्टैंड बाय प्लान में आपको इंटरनेट ओनली में 199 का प्लान मिलता है, और इंटरनेट के साथ साथ अगर आपको सेटअप बॉक्स भी चाहिए जिसमें आपको टीवी देखना है तो उसके लिए 399 का आपको रिचार्ज कराना होगा, बीच का यहाँ पर कुछ नहीं आता है। और एक लाइट प्लान भी लॉन्च किया गया था जो कि दो सौ उन्नीस रुपये में केवल इंटरनेट आपको दिया जाता है, सब में आपको टेन एमबीपीएस दिया जाएगा जो कि कॉमन रहेगा थ्रू आउट। लेकिन वही है कि अगर सेटअप बॉक्स चाहिए तो आप डिफरेंट ले सकते हैं। अब यहां पर से ध्यान देने वाली बात यह है कि जियो फाइबर का बैकअप प्लान में से कोई भी अगर आप तीनों में से रिचार्ज कराते हैं उसके लिए आपको मिनिमम पांच महीने का रिचार्ज एक साथ कराना होगा, वो एक इंपॉर्टेंट चीज है। यहीं पर से एयरटेल की भी बात करते हैं तो स्टैंड बाय प्लान में जो दो प्लान्स मैंने आपको बताया 199 और 399 का, इसमें भी आपको पांच महीने का इकट्ठा रिचार्ज कराना होगा, वो भी एक पॉइंट है। बट लाइट प्लान जो है ना दो सौ उन्नीस रुपया का, ये बारह महीने के रिचार्ज के साथ आता था और यहां पर इंस्टॉलेशन चार्ज नहीं लगता था, लेकिन कंपनी ने इस प्लान को डिसकंटिन्यू कर दिया। अभी जस्ट इस वीडियो को बनाने से पहले मैंने इस चीज को कंफर्म किया है। हालांकि ये प्लान कुछ दिनों के लिए आया था, मुझे दिखा, मैंने लगवा लिया था, अभी फिलहाल ये डिसकंटिन्यूड है।
अगर बाद में आएगा तो आप लगवा सकते हैं, बट वही है कि ये 12 महीने के लिए आपको लगवाना होगा। तो यही टोटल आपको प्लान्स मिलते हैं। जियो के केस में तीन प्लान्स है, एयरटेल के केस में भी अभी फिलहाल दो एक्टिव प्लान चल रहे हैं जो कि आप देख सकते हैं। अब चलो यहाँ पर पहले बात करते हैं जियो फाइबर के बैकअप प्लान को लेकर के, इसमें कितना कितना पैसा आपको देना पड़ता है। तो यहाँ पर से वन नाइनटी एट रुपीज जो पर मंथ आपको देना पड़ता है दोस्तों, उसमें टेन एमबीपीएस मिलेगा। इसको पांच महीने के लिए रिचार्ज आपको कराना होगा। फ्री में एक राउटर दिया जाता है जो कि हमने डब्बा दिखाया था, उसी में जो छोटा सा राउटर रहता है उसी से आपको इंटरनेट यूज करना है, वो आपको देखने को मिलेगा। अब इसका टोटल जो कॉस्ट होगा ना पांच महीने के लिए जो एक बार आपको पे करना होगा वो है sixteen hundred and sixty eight rupees. अब इसका ब्रेकअप अगर मैं आपको दिखाऊं तो one ninety eight into five plus eighteen percent G S T और पाँच सौ रुपया इंस्टॉलेशन चार्ज लगेगा, तो सोलह सौ अड़सठ रुपया हो जाता है। अब पांच महीने के बाद आपको पाँच सौ रुपया नहीं देना पड़ेगा दोबारा से इंस्टॉलेशन के नाम पे, क्योंकि इंस्टॉलेशन केवल एक ही बार होता है। तो ये जो सोलह सौ अड़सठ रुपया उससे पाँच सौ रुपया आप माइनस कर लेना, उतना आपको हर बार पाँच महीने के लिए देना पड़ेगा, जो कि आने वाले पाँच महीने के बाद आपको दिया जाता है। और ये जो भी प्लान्स मैं आपको बता रहा हूँ ये है पोस्टपेड प्लान। अब पोस्टपेड प्लान का क्या प्रॉब्लम होता है या प्रीपेड लगाना चाहिए या नहीं, वो हम आपको थोड़ी देर में बताते हैं, लेकिन बाकी प्लान्स को भी आप देख लो। और 298 का अगर आप प्लान लेते हैं दोस्तों तो इसमें भी आपको टेन एमबीपीएस का इंटरनेट मिलेगा। लेकिन अच्छी बात यह है कि फ्री राउटर के साथ साथ आपको एक फ्री सेटअप बॉक्स भी दिया जाता है, जो कि ओटीटी आपको छह दिया जाएगा और 400 प्लस चैनल्स आप देख सकते हैं। तो जियो टीवी जो होता है, जियो टीवी प्लस का एक ऐप होता है, उसी के अंदर आप जा करके सारे लाइव टीवी जो फ्री वाले ज्यादातर होते हैं उनको चाहो तो आप देख सकते हैं। एंड बेसिक सारे ओटीटीज दिए जाते हैं। इसके ब्रेकअप भी आप देख सकते हैं। Two ninety eight rupees per month के हिसाब से पांच महीने के ड्यूरेशन के लिए आपको रिचार्ज करना होगा। अठारह परसेंट का जीएसटी और पांच सौ रुपया दे करके टोटल बाईस सौ अंठावन रुपया होता है। इसके अलावा दोस्तों 398 का जो प्लान है उसमें यहां पर से भी अगेन सब कुछ सिमिलर है, बट अच्छी बात यह है कि यहां पर ओटीटी ज्यादा दिए जाएंगे और चैनल्स आपको ज्यादा देखने का मौका मिल जाता है। टोटल सब कुछ अगर आप यहां पर से आप भी देते हो 398 ninety eight into five plus eighteen percent G S T five hundred rupees extra दे करके इंस्टॉलेशन लगाते हो तो twenty eight hundred and forty eight rupees लगेगा। तो यही तीन प्लान्स आपको जियो के केस में देखने को मिलेंगे। इन तीनों आपका पोस्टपेड प्लान है। यहाँ पर पोस्टपेड प्लान में एक प्रॉब्लम यही होता है कि अगर आप मान के चलो कहीं बाहर चले गए या रिचार्ज कराने का इच्छा आपको नहीं है तो भी आपका बिल जनरेट होके आ जाता है। एंड दिए गए टाइम के बीच में अगर आप रिचार्ज नहीं कराते हैं तो आपको लगभग सौ रुपये का फाइन लग सकता है, डिपेंडिंग दो परसेंट का भी लगता है कई केसेस में। और हमने इस चीज़ को भी नोटिस किया है, मेरे पास और भी जियो फाइबर का पोस्टपेड प्लान था तो मैं घर से बाहर जब आ गया था तो मेरे घर पे रिचार्ज नहीं हो रहा था, बट फिर भी मेरा बिल जनरेट होकर के आ रहा था। मैं यूज़ करूँ या ना करूँ बिल वो जनरेट होता रहता है एंड फाइन के साथ वो ऐड हो जाता है। तो वो एक पॉइंट है जिसको आपको ध्यान में रखना है। अब चलो बात कर लेते हैं एयरटेल के प्लान्स के बारे में, एंड then फिर मैं आपको सारा ओटीटी उसके अलावा जो टीवी के लिस्ट है ना वो सब मैं आपको बता दूंगा। इसके बाद फिर हम स्पीड टेस्ट और बाकी सब छोटे-छोटे बातों के बारे में बात करेंगे। यहाँ पर से आप बात करते हैं एयरटेल के जो भी प्लान्स हैं, तो दो प्लान्स तो एक्टिव चल रहा है, 199 वाला और 399 वाला। तो 199 का जो प्लान है दोस्तों, उसमें आपको केवल इंटरनेट दिया जाएगा और साथ ही साथ फ्री में एक राउटर दिया जाता है, जो कि हमने डब्बा दिखाया था, उसी में जो छोटा सा राउटर रहता है उसी से आपको इंटरनेट यूज़ करना है, वो आपको देखने को मिलेगा। व्हाइट भी मिल सकता है, ब्लैक भी मिल सकता है, डिपेंडिंग आप कहाँ से लगवा रहे हो वहाँ पर से आपको ये सारे चीज़ मिलेंगे। और ये टोटल आप देख सकते हैं यहाँ पर भी 199 ninety nine into five plus eighteen percent G S T plus five hundred का इंस्टॉलेशन चार्ज लेकर के दोस्तों सोलह सौ चौहत्तर रुपया हो जाता है। तो ये आपको वन टाइम देना है, पाँच महीने के लिए एंजॉय करना है और यहाँ पर से उसके बाद फिर आपको पाँच सौ रुपया नहीं देना पड़ेगा इंस्टॉलेशन के नाम पे, उसको आप डिडक्ट कर लेना और आने वाले पाँच महीने के लिए आप दे सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर से दोस्तों जो 399 का प्लान है उसमें आपको टेन एमबीपीएस मिलेगा पाँच महीने के लिए, इसको भी आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर अच्छी बात यह है कि फ्री एक्सट्रीम बॉक्स आपको दिया जाता है, जहाँ पर 350 से भी ज़्यादा चैनल्स आप चाहो तो देख सकते हैं। और एक टाइम पे दोस्तों आपको तीन हज़ार रुपया देना पड़ता है, जो कि आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हैं। पाँच महीने के लिए आपका टेन एमबीपीएस का इंटरनेट चलेगा। इसके साथ साथ आप टीवी का भी इंजॉय कर सकते हैं। अब यहाँ पर क्या-क्या चीज़ मिलता है, तो एक यहाँ पर से आपको राउटर दिया जाएगा जिसके थ्रू आप इंटरनेट चला सकते हैं। और अच्छी बात यह है ना कि जियो के केस में होता क्या है कि उसी राउटर का इंटरनेट यूज़ करता है सेटअप बॉक्स के अंदर, और फिर वहां से ओटीटी के माध्यम से यानी कि जियो टीवी प्लस ये सब का यूज़ करके वहां पर से टीवी चलता था। बट इस वाले केस में थोड़ा सीन डिफरेंट है। ये जो एयरटेल का प्लान है दोस्तों, यहाँ पर से आपको ना एक छतरी दिया जाता है और उसके थ्रू जो केबल होता है वो लगा करके आपको एक अलग सा हाइब्रिड सेटअप बॉक्स दिया जाएगा 4K वाला, जिसके अंदर आप डायरेक्टली जो डेडिकेटेड वाला चैनल्स होता है ना उसको देख सकते हैं। और उसी सेटअप बॉक्स के अंदर आपका ओटीटी भी चलता है, तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। यानी कि दो डिफरेंट चीज़ आपको मिलता है एयरटेल के केस में अगर आप 399 वाला यूज़ करते हैं। एक तो सेटअप बॉक्स का एक अलग चीज़ रहेगा और एक राउटर वाला एक अलग चीज़ रहेगा। बट जियो के केस में दोस्तों सेटअप बॉक्स और राउटर कहीं ना कहीं इंटरनेट से ही कनेक्टेड रहता है, तो वो चीज़ थोड़ा देख लेना। अब दो केसेज है यहाँ पर, कई सारे जगहों पे मैंने देखा है कि प्रीपेड कनेक्शन लग रहा है, कई सारे जगहों पे मैंने देखा है कि पोस्टपेड कनेक्शन भी लग रहा है। और इसको मैं क्लैरिटी के साथ अगर आपको बताऊं तो आप क्लियरली देख सकते हैं कि जो 199 का प्लान है, जो कि ये वाला प्लान है, ये प्रीपेड एंड पोस्टपेड दोनों में ही उपलब्ध है। बट ये जो 399 का प्लान है ये केवल पोस्टपेड प्लान ओनली प्लान है, जो कि आप देख सकते हैं, जहां पर ब्लैक मेंबरशिप का बेनिफिट्स आपको नहीं मिलेगा, आपको टीवी का भी ऑप्शन मिल जाता है, जो कि काफी सारे चैनल्स यहां पर से आप देख सकते हैं। लोगों को देख करके भी आपको क्लैरिटी मिल गई होगी। मैं थोड़ी देर में आपको बताता हूं कि कौन-कौन सा लाइव चैनल्स आपको मिलेगा। खैर यहाँ पर से 219 का जो प्लान हमने कुछ दिन पहले लगवाया था वो अभी डिसकंटिन्यू कर दिया गया, बट उसके बारे में भी जानकारी ले लो। 219 रुपया का प्लान जो था वो 12 महीने के लिए आता था, फ्री राउटर दिया जाता था। और अच्छी की बात ये थी ना कि फ्री इंस्टॉलेशन था यहाँ पर। तो सारा चीज़ देख सकते हैं, बारह महीने के लिए दो सौ उन्नीस से आप मल्टीप्लाई करोगे और अठारह परसेंट जी एस टी ऐड करोगे तो तीन हज़ार एक सौ एक रुपया होता है, उतना ही हमने दिया था और बारह महीने के लिए हमने लगवा लिया था। तो वो वाला प्लान अभी तो फिलहाल नहीं है, बट लेट सपोज अगर फ्यूचर में आता है तो आप भी चाहो तो लगवा सकते हैं। आप ज़रूर पूछना जहां से भी आप इस वीडियो को देख रहे हो और वहां से आप जाकर के पूछ सकते हो। तो दोनों का प्लान को मैंने एक जगह रख दिया है, आप देख सकते हैं। जियो के केस में 198 का प्लान है और एयरटेल के केस में 199 का है। घुमा फिरा करके बहुत ज़्यादा का फर्क नहीं आएगा, जो कि आप देख सकते हैं। अब बात करेंगे स्पीड टेस्ट का, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों कि क्या क्या ओ टी टीज़, क्या क्या चैनल्स आप देख सकते हैं, जो कि जानना बहुत ज़रूरी है। अब चलो बात करते हैं जियो के केस में। तो ओ टी टी जो सब्सक्रिप्शन आपको दिया जाता है बैकअप प्लान के अंदर, वो यहाँ पर से टू नाइन्टी एट रुपीज़ आप दोगे तो मिल जाएगा आपको छः ओ टी टीज़, जो कि आप देख सकते हैं, नेम्स हमने लिख दिया है। और 398 के केस में आपको 14 ओ टी टीज़ मिलते हैं, जिनके नेम्स यहाँ पर से आप देख सकते हैं। ऑब्वियसली G S T per month आपको देना ही पड़ेगा एक्स्ट्रा से, जो कि आप देख सकते हो। तो हमने आपको तो ऑलरेडी बता दिया कि कितना कितना पैसा देना है। और जहां तक रही बात दोस्तों, हम अगर हम जॉनरा के हिसाब से आपको बताएं तो आप देख सकते हैं 298 के केस में कुछ इतने सारे channels, entertainment, news, sports, devotional और एजुकेशनल एंड म्यूजिक्स के आपको मिलेंगे। 398 के केस में भी आप चाहो तो देख सकते हैं। एंड जहां तक रही बात दोस्तों, जो ओ टी टी ऐप्स आपको मिलते हैं लाइक डिज्नी हॉटस्टार, जी, सोनी लिव, ये सब, उनके अंदर जो उनके रिस्पेक्टिव चैनल्स होते हैं उसी के थ्रू ये चलाता है दोस्तों, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन किया है। एंड ये सारे चैनल्स जो भी यहाँ पर से लिस्ट में हमने बताया है, सब कुछ आपको देखने को मिलेगा। हालांकि 398 वाला जब आप रिचार्ज करोगे तो ज़्यादा आपको वैल्यू मिलेगा, क्योंकि बहुत सारे चैनल्स जो ऐसे हैं वो 298 के केस में नहीं चलते, जो प्रीमियम वाले रहते हैं। I hope आप समझ गए होंगे, लेकिन फ्री वाला चल जाता है। तो उस चीज़ के लिए दोस्तों हमने यहाँ पर से एक एक्सेल सीट ही बना दिया है, जो कि आप देख सकते हैं। और यहाँ पर से आपको क्लियरली 612 चैनल्स के आसपास के लिस्ट मिल जाएंगे। तो हमने 398 के केस में बनाया है और 298 के केस में आपको जो भी स्टार हो गया या जी के जो चैनल्स होते हैं ना, जो प्रीमियम वाले होते हैं, वो सब चीज़ नहीं मिलेंगे। तो इनका लिस्ट को आप देख लेना, वैसे मैं सारे लिंक्स दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से जाके देख सकते हैं। अब चलो बात करते हैं एयरटेल के केस में। तो एयरटेल के केस में दोस्तों जो मेन मेन चैनल्स है उसके नाम यहाँ पर से आप देख सकते हैं। अगेन हमने जॉनरा के हिसाब से डिवाइड कर दिया है, तो मेजॉरिटी ऑफ जो अच्छे चैनल्स है वो यहाँ पर से आपको देखने को मिल जाते हैं। अच्छी बात ये रहेगी एयरटेल के केस में कि यहाँ पर से आपका ना जो छतरी होता है वो लगाया जाएगा और कहीं ना कहीं उसके थ्रू जब आप टीवी देखोगे तो आपको क्लैरिटी थोड़ी अच्छी मिलेगी। हालांकि वो स्टैंडर्ड डेफिनेशन ही रहेगा, बट उसके लिए आपको ना बार बार इंटरनेट से कनेक्ट करने की जरूरत नहीं है। हालांकि अगर आपको ओटीटी कंज्यूम करना होगा, क्योंकि वो जो सेटअप बॉक्स है वो 4K setup box रहेगा हाइब्रिड वाला, तो उस पर आप चाहो तो टीवी अलग सेक्शन में देख सकते हैं और अगर आपको ओटीटी यूज करना होगा तो आप इंटरनेट से कनेक्ट करके उसको देख सकते हैं। तो यहाँ पर थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी ज़्यादा मिलती है, तो वो चीज़ है। और जियो के केस में मैंने आपको जो भी था वो मैंने आपको बता दिया। अब जैसे कि मैंने आपको स्टार्ट में बताया कि दोनों कनेक्शन मैंने इंस्टॉल कराया था, तो चलो दोनों के बारे में हम बात कर लेते हैं। तो पहले मैं आपको टीवी से कनेक्ट करके दिखा देता हूं। तो पहले हमने जियो का कनेक्शन को यहाँ पर से स्टेब्लिश किया था, जो कि आप देख सकते हैं। और इसके अंदर दोस्तों हम पहले ना आईपीएल का जो हाईलाइट ये सब चल रहा था ना, उसको हम चला के दिखाते हैं कि चलता है या फिर नहीं। तो जियो सिनेमा का हम यूज़ कर रहे हैं, जो कि आप यहाँ पर से क्लियरली देख सकते हैं। एंड यहाँ पर से दोस्तों अगर आप मैच को प्ले करते हैं, जो कि हमने कर लिया, हाईलाइट्स ही है बट ठीक है, आपको आइडिया मिल जाएगा। तो यहाँ पर से आप देख सकते हैं कि 4K में भी ये स्ट्रीम आराम से करा देता है, जो कि आप क्लियरली देख सकते हैं। यानी कि क्वालिटी, डिटेलिंग ये सब सब कुछ आपको अच्छी मिल जाती है। सिमिलरली दोस्तों ये चीज़ को अगर हमने एयरटेल के केस में भी ट्राई किया था, हालांकि एयरटेल के अंदर जा करके दोस्तों हमने जियो सिनेमा को यहाँ पर से यूज़ किया तो सिमिलर रिजल्ट्स यहाँ पर से हमें देखने को मिल गए थे। यानी कि अगर आप दोनों में से कोई भी रिचार्ज कराते हैं, यानी कि लगवाते हो अपने घर में, तो ऐसा नहीं है कि आप आईपीएल नहीं देख पाओगे, टीवी नहीं चलेगा, चलता हर केस में है, जो कि अच्छी बात है। इसके अलावा एक चीज़ और कि स्पीड कितना आता है, तो चलो वो भी मैं आपको दिखा देता हूं। तो जो जियो के केस में हमने स्पीड निकाल करके देखा था दोस्तों, लगभग टेन एमबीपीएस के हिसाब से आपको जो बोला जाता है उतना ही आपको देखने को मिल जाता है। एयरटेल की केस की बात करते हैं दोस्तों, तो जो प्रॉमिस किया जाता है उससे थोड़ा ज़्यादा रहता है, जो कि यहाँ पर से आप क्लियरली देख सकते हैं। दस बोला गया था बट उसके ऊपर का ही निकल के आता है, अच्छी बात है ये। तो अभी तक मैंने आपको इन दोनों के रिगार्डिंग सारी जानकारी दे दिया है। अब मैं आपको ना शॉर्ट में एक कंक्लूजन देता हूँ। तो जो एयरटेल है वो प्रीपेड पोस्टपेड दोनों ही केसेस में मैंने देखा कई जगहों पर लगाया जा रहा है। हमने प्रीपेड लगवाया है, प्रीपेड ही आप भी कोशिश करना लगवाने का। अगर पोस्टपेड होगा तो वही है कि बिल जनरेट होके आता है, तो वो चीज़ का ध्यान रखना। और जो जियो है वो प्रॉपर पोस्टपेड है भाई, तो इस पर प्रीपेड की बात हो ही नहीं सकती है। जहां तक रही बात कि जियो के केस में एक अच्छी बात यह है कि अगर लेट सपोज आप आज टेन एमबीपीएस लगवाए हो और लेट सपोज आप घर गए हो अचानक से, या कभी भी आपको होता है ना कि हमें स्पीड ज़्यादा चाहिए कुछ दिनों के लिए, तो यहाँ पर से आपका ना स्पीड बूस्टर प्लान भी आपको मिल जाता है। यानी कि आप चाहो तो स्पीड को अपग्रेड कर सकते हैं। वन डे, टू डे और सेवन डेज के प्लान्स आते हैं, twenty one rupees, thirty one rupees और वन हंड्रेड वन रुपीज़। तो जो भी आपको सही लगता है आप अप टू हंड्रेड एमबीपीएस तक स्पीड बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा जो डेटा होता है दोस्तों वो थ्री पॉइंट थ्री टीबी आपको देखने को मिलता है एक महीने के लिए। जियो वाले ने बताया नहीं है बट ये आप एक्सपेक्टेड मान के चलो। कई लोग बोल रहे हैं हज़ार जीबी दिया जाता है, बट फ्रैंकली स्पीकिंग भाई मैं खुद पाँच सौ छः सौ जीबी से ज़्यादा यूज़ नहीं कर पाता हूँ, आप खुद सोच लो। तो उस हिसाब से देखा जाए ये आपके लिए मान के चलो अनलिमिटेड है। अब अगर आप इसे कंपेयर करोगे अपने फ़ोन के फोर जी सिम से और इसको, तो देखो इसमें फ़ायदा यही होता है ना कि आपको ये स्टेबल कनेक्शन देता है और इसके हेल्प से ना बहुत लोगों को यूज़ हो जाता है, अपलोड डाउनलोड स्पीड कांस्टेंट रहता है, तो बहुत लोग को हेल्पफुल रहता है। अगर आप सिंगल यूज़र हो, मेस में रहते हो, हॉस्टल में रहते हो, एक दो दोस्त लोग के साथ रहते हो, आईपीएल देखना है या क्रिकेट मैच या मतलब समझ रहे हो ना, यूट्यूब ये सब पे ट्यूटोरियल देखना होता है, पढ़ाई करना होता है, तो वो सब केसेस के लिए ये परफेक्ट है। काफ़ी सारे शॉपकीपर भी ये सारे वाले जो आपको वाईफाई वाले आ रहे हैं ना वो लगवा रहे हैं। तो ये ब्रॉड है, अगर आपका ज़रूरत है बहुत लिमिटेड डिवाइस यूज़ करने का, लाइक एक दो तीन डिवाइस मैक्सिमम आप यूज़ करते हैं, तो फिर ये प्लान अच्छा है, आप लगवा सकते हैं। हालांकि दोस्तों इन दोनों में एक चीज़ और कॉमन है कि आपको दोनों में एक फिक्स लैंडलाइन नंबर दिया जाता है। तो इसके अंदर भी आप चाहो तो एक लैंडलाइन को कनेक्ट करके यहाँ पर से आपको एक ऑप्शन दिया जाता है, आप चाहो तो लगा करके ही अनलिमिटेड कॉलिंग कर सकते हैं। और यहाँ पर से जो जियो के केस में है उसमें भी ये चीज़ मिलता है, बट जियो एक स्टेप आगे है क्योंकि यहाँ पर से जो जियो का वॉइस कॉलिंग ऐप है उसको आप अपने एंड्रॉइड फ़ोन में कनेक्ट कर सकते हैं और जो भी नंबर आपको मिलेगा ना उसके थ्रू कनेक्ट करके आप अनलिमिटेड कॉलिंग कर सकते हैं। बट इन लिमिटेड एरिया जहां तक इसका वाईफाई का सिग्नल आएगा वहीं तक आप कर पाओगे। तो ये भी एक रीज़न है कि काफ़ी लोग इसको इंस्टॉल करा रहे हैं ताकि उनको इंटरनेट भी मिल जाए और अनलिमिटेड कॉलिंग भी मिल जाए। घर वालों के लिए तो परफेक्ट है, मॉम एंड डैड के लिए भी परफेक्ट है, शॉपकीपर लोग भी इसी वजह से काफ़ी लोग लगवा रहे हैं। खैर इसके अलावा दोस्तों अब बात करते हैं फाइनल वर्डिक्ट की कि कौन सा आपको लेना चाहिए। तो देखो यार, एयरटेल भी आप लगवा सकते हैं, जियो भी लगवा सकते हैं अगर आपके एरिया में दोनों का ऑप्शन है। लेकिन लेट सपोज केवल एक ऑप्शन रहेगा तब तो भाई आपके लिए ये कोई वैलिड पॉइंट ही नहीं है, केवल एक जो है तो वही लगवा लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट लेट सपोज अगर आपको मतलब इंटरनेट भी चलाना है, सेटअप बॉक्स भी देखना है, टीवी भी देखना है बेसिकली, तो एयरटेल थोड़ा सा एज ज़रूर लेगा क्योंकि यहाँ पर से एक डेडिकेटेड छतरी आपको दिया जा रहा है। तो उससे होता क्या है कि मतलब बेसिकली आप चाहो तो आराम से टीवी भी इंजॉय कर सकते हैं। घर के अगर बड़े बुजुर्ग हैं उनको उतना आइडिया नहीं है इंटरनेट से कैसे कनेक्ट करना है, तो वो सब चीज़ आप उनको दे सकते हैं और यूज़ करा सकते हैं। इनफैक्ट आपको ओटीटी भी ऐप इंस्टॉल करके आप अलग से सब्सक्रिप्शन लेके यूज़ कर सकते हैं, तो वो सब चीज़ तो आपको मिलता है, बट ऑन एडिशनल कॉस्ट, मतलब ओटीटी के सब्सक्रिप्शन ये सब आप लोगे तो थोड़े पैसे लग जाएंगे, तो वो चीज़ है। और जियो के केस में आपको वही सारा चीज़ इंटरनल लेवल पे मिलता है उस सेटअप बॉक्स के अंदर, और उसको उसी वाईफाई के थ्रू आपको कनेक्ट करना होगा, तो ये चीज़ का ध्यान रखना है। ऐसा नहीं है कि इंटरनेट आप चला रहे हो अलग से और ये सेटअप बॉक्स अलग से चल रहा है। जियो के केस में दोनों कनेक्टेड रहता है वाईफाई के थ्रू, तो कहीं ना कहीं वो टेन एमबीपीएस का कुछ पार्ट ये ज़रूर यूज़ करेगा टीवी के लिए, तो वो चीज़ का थोड़ा ध्यान रखना। तो I hope इस वीडियो के जरिए आपको एक एकदम से आइडिया मिल गया होगा कि कौन सा परफेक्ट है, कौन सा आपको लगवाना चाहिए। अब मेरे घर में दोनों हैं तो ऐसा मैं नहीं बोलूंगा कि भाई ये अच्छा है या ये अच्छा है, दोनों के सर्विस, आफ्टर सेल सर्विस, ये सब सब चीज़ मुझे अच्छे लगते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है दोनों में ज़्यादा का डिफरेंसेस मुझे तो फील नहीं होता है क्योंकि दोनों मेरे पास है। अब अगर आप कोई एक लगवाना चाहते हैं तो मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि आप कौन सा लगवाना चाहोगे। अगर प्रीपेड आपकी प्रायोरिटी है तो फिर एयरटेल देख लो, एंड पोस्टपेड से आप खुश हो तो फिर उस केस में ना जियो भी एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। और अगर पोस्टपेड दोनों ही केसेस में मिल रहे हैं आपको तो फिर उस केस में आप जियो को भी देख सकते हैं। मतलब यहाँ पर से मैं क्लियर कट आपको ये नहीं बोलूंगा कि इसको लगवाओ या इसको लगवाओ, यूज केस सिनेरियोज हर एक आदमी का अलग होता है। किसी को टीवी देखना है, किसी को केवल इंटरनेट चलाना है, किसी को छतरी वाला चाहिए, तो वो सब चीज़ मैंने आपको इस वीडियो में क्लैरिटी के साथ बता दिया है। I hope आपको आइडिया लग गया होगा। ये वीडियो मुझे पता है बहुत लंबा हो गया होगा, बट मैं जानबूझ करके इस वीडियो को लंबा रख रहा हूं ताकि इस वीडियो को बनाने के बाद मुझे और कोई क्वेश्चन का आंसर ना देना पड़े। लेकिन फिर भी आपके मन में अगर कोई डाउट होगा कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। और आप मुझे बताना कि आप कौन सा लगवाने वाले हो, लगवा चुके हो या यूज़ कर रहे हो, नहीं करने वाले हो, फाइव जी का अनलिमिटेड आनंद उठा रहे हो, क्या कर रहे हो, प्लीज़ कमेंट करके हमें बता देना। बाकी हाँ, कुछ यूजफुल लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहे हैं, आप उसका यूज़ कर सकते हैं। Unboxed Phones भी अगर आपको बाय करना है तो हमारे वेबसाइट से जाकर के आप बाय कर पाओगे कम प्राइस में, क्योंकि हम स्मार्टफोन की वीडियोस बनाते हैं इस चैनल पे। I hope आपको पता होगा। बाकी चलो यार इस वीडियो में इतना ही। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करके जाना, एंड इनके डेडिकेटेड वीडियो देखना होगा तो यहाँ पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। बाकी चलो मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks a lot for watching.